हमारे चैनल में आपका स्वागत है। इस रेसीपी को जरूर ट्राइ करें और अपने विचार कमेंट सेक्षन में पोस्ट करें। अदरक को छील कर छोटे टुकडों में काट लें। फिर इसे बारीक पीस कर पेस्ट बना लें। इसे पैन पर धीमी आंच पर एक मिनट के लिए भूनें। गुर का पाउडर डाल कर अच्छी तरह मिलाएं। गुर के पिघलने पर इसमें एक चोथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल दीजिए। एक पिसी हुई लोंग। एक चोथाई छोटा चम्मच काला नमक एक चोथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर एक चोथाई छोटा चम्मच शुदगी एक चोथाई छोटा चम्मच दालचीनी पाउडर। धीमी आंच पर तब तक पकाएं जब तक की मिश्रन प्यान को छोड़ना शुरू करने लगें. पानी की कटोरी और मिश्रन का एक छोटा सा हिस्सा लेकर यह जाच लेकी क्या इसे बॉल बनाकर मोल्ड किया जा सकता है. आंच बंद कर दे और इसे कुछ देर के लिए ठंडा होने दें. एक छोटा चम्मच शहद डाले और अच्छी तरह मिलाएं. मिश्रन हलका गरम लगने पर छोटी गोलियां बना लें. इसे एर टाइट कंटेनर में एक महीने के लिए कमरे के तापमान में स्टो किया जा सकता है. इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद अधिक दिल्चस्प और स्वस्थ व्यंजनों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें.